नवस का दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चेनल पर दोस्तो रायस्तान PTT एकजम 2022 को लेकर आप सब के लिए समय की बहुत बड़ी ख़वर निकल के आ रही है जैसा कि आप सब को बता हो दोस्तो रायस्तान PTT के एकजम्स दोस्तो आपके जो है आज जित ह हो चुका है बीएर्ड की क्या कटव रहेंगी चार वर्ष ये दो वर्ष के लिए आपकी परिच्छा काजन किया गया तो इसमें साइंस की और आर्स की क्या कटव रहने वाली है जनल से लेकर सभी केटिगरी के बारे में कटव बाइच बात करेंगे दोस्तो आप से चोठी प्रक के बारे में वीडियों बदाने वाला हूं तो वीडियों को पुर्य जरू देख लेना आंसर की को लेकर भी बात करेंगे दोस्तों तो चलिए आपका ज्यादा समयना लेती हैं कितने फॉरम बरे गए हैं फॉरम आपको पता हुए जैसा कि दूस्तों औरम आपके इसम दोस्तों, दो वर्स की क्या cut-off है दोस्तों, मैं इस cut-off बताने वाला हूँ इस वीडियो में, अगर आप science के students में 10 नमर अपनी इसाफ से एड़ कर लीजेगा, सबसे पहले बात कर लेते हैं, general category की male candidate की 349 रहेगी, cut-off female की 328 रहेगी, OBC की अगर मैं बात करें दोस्तों, male candidate की 338 cut-off देखने को मिलेगी, female की 319, यह 8 की cut-off है दोस्तों, अगर आप science के हैं, तो science में सीटे कम रहती हैं, इसमें 10 या 15 नमर जूड़ दीजिएगा, अपने साफ से, SC category की बात करें, 346 cut-off जाएगी, male candidate की, female की 299, ST category की 301 रहेगी, और female की 293, मैं MBC की बात कर लेता हूँ, MBC की 344 और 309, यह दो वर्सी cut-off थी, अब मैं 4 वर्सी cut-off की बारे मैं बात कर लेते हैं, दोस्तों, 4 वर्सी cut-off है, वो high जाती है, BSTC या DLR के बरावर ही cut-off रहती है जर्नल की, आपकी दोस्तों, 400 प्लस यहां पर cut-off देखने को मिल सकती है, female में 380 प्लस cut-off रह सकती है, दोस्तों, OBC की बात कर लेता हूँ, 390 रह सकती है, 370 यहां पर female की रह सकती है, OBC में SC category की बात किया है, तो SC category में 350, यह दोस्तों, पहली लिस्ट की cut-off है, और यह आप SC आर्ट्स दोनों की cut-off है, दोस्तों, इसलिए दोस्तों, 360 और 330 दे रहा है, इतना अंता दे रहा है, साइंस और आर्ट्स दोनों की cut-off है, 330 यहां पर, 360 तक आपकी दोस्तों जो है female की रह सकते है, S.C. category में, और ST category में 340 से 360 के मक्दी रहेगी यहांब दोस्तो साइंस और आर्स दौनों की कटॉप मेल की फीमेल की 320 से उपर रहेगी EWS की वात गरो 320 प्लस रहेगी दोस्तों और 300 प्लस रहेगी यहांपर 4 वर्षी को इसकी फीमेल की MBC की जो कटॉप रहेगी 315 से लेकर 325 तक कटॉप जाएगी मेल फीमेल की तो यह दोस्तों आपकी 4 वर्षी 2 वर्षी कटॉप होगी आर्स की कटॉप में साइंस की कटॉप में बहुत अंतर रहता है तोकि आर्स की सीटे जादा है अंसर की की और दोस्तों इसका रिजल्ट आपका अगस्त तक जारी किये जाएगा आज कोड़े तरह ही वीडियो अच्छी वीडियो लाइक कर देना दोस्तों जुरू सेर करना चैह हिंद बंद मात्रां